कॉंग्रेस पार्टी के मीडिया एवं प्रच्वार विभाग के चियर्मेंट पवन खेडा आजुन दौर पहुचे जहाँ वे स्ट्रेट प्रेस क्लप के द्वारा आईजुत समवाद कारेक्रब में शामिल हुए प्रेस क्लप के तमाम पदादिकारियों ने पवन खेडा का स्वागत किया इसके बाद पवन खेडा ने मीडिया कर्मियों के तमाम सवालों के जवाब भी दिये तो वहीं इस दोरान पवन खेडा ने भाजपा सहित प्रधान मंत्री नरेंद मोधी पर तीखे प्रहार भी किये तो वहीं पवन खेडा ने कहा कि भाजपा को फून भहुमत नहीं मिलने से उसके नेता बोखला गए है इसके साथ थी अब भाजपा के नेताओं में आत्म विश्वास भी खतम हो गया है पवन खेडा ने बड़ा बयान देते वे कहा कि पेम मोधी समझोता करना नहीं जानते है लिया जावे गडबंदन की राजनिती कभी नहीं कर सकते इसके अलावा पवन खेडा देश के कई मुद्दों पर बेबाकी से अपनी बात मीडिया के सामने रखी देखिए सब हम सबने जिन्दगी में बहुत उठा पटक देखी हार देखी इन्होंने कभी हार देखी नहीं तो 240 आई और वो इसको हार से भी जादा बुरा मान रहे हैं इनके कदमों में इनकी आवाज में इनकी नीतियों में अब वो बात दिखी नहीं रही वो आपमें उश्वास खतम हो गया और जब आप समझोता करना जानते ही नहीं है तो आप गटबंधन की राजनिति कर ही नहीं सकते अभी शुरुवात हुई है आने वाले कुछ महीनों में आपको जवाब मिलेगा